Good morning student आज की इस वीडियो में हम कॉमर्स सब्जेक्ट के कक्षा दस के एक विशेष टॉपिक हुंडी को डिस्क्राइब करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इस टॉपिक को। भारतीय व्यावसायिक इतिहास में हुंडी को भारतीय विनिमय विपत्र कहा जाता है। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने बताया था कि विनिमय विपत्र क्या होता है। जब कोई भी व्यवसायी माल खरीदने जाता है और वह माल उधार में लेता है तो उधार माल देने वाला व्यक्ति अपने पास एक प्रलेख लिख करके रख लेता है, जिस पर उधार लेने वाले के हस्ताक्षर करा लेता है और उस पर जो तिथि दी जाती है, उस तिथि पर वह आकर के उसका भुगतान कर देता है, उसे विनिमय विपत्र कहते हैं। अब हम जानते हैं कि इसमें विनिमय विपत्र और हुंडी में अंतर क्या होता है। तो भारत में बहुत प्राचीन काल से हुंडियों का प्रयोग जो है प्रचलित है, यद्यप वर्तमान काल में वह काफ़ी कम हो गया है। हुंडी वही कार्य करती है जो विनिमय पत्र करता है। यह भा इसकी विशेषता यह है कि यह भारतीय भाषाओं में किसी एक में लिखी जा सकती है, परंतु अधिकतर किस भाषा में लिखी जाती है? मारवाड़ी या मुड़िया भाषा में लिखी जाती है। इसमें राशियों का लेखा करते समय राशियों का दूना और आधा भी लिखा जाता है। ऐसा करने का आशय राशियों को परिवर्तित किए जाने से बचना है। अब देखते हैं कि हुंडियों के भेद कितने हैं या हुंडियाँ कितने प्रकार की होती हैं। हुंडियों के भेद। तो पहली हुंडी होती है दर्शनी हुंडी, दूसरी होती है मुद्दती हुंडी और ती, और तीसरी कैटेगरी में अन्य हुंडी आती हैं, जैसे कि सहयोग हुंडी, धनीजोग हुंडी, देखनहार हुंडी, जोखिम हुंडी और फरमानजोग हुंडी। दर्शनी हुंडी, इन सभी हुंडियों के बारे में हम आगे विस्तार से समझते हैं। सबसे पहले है दर्शनी हुंडी। इस प्रकार की हुंडी जिसका भुगतान मांग करने पर तुरंत किया जाता है। कब करने पर? मांग करने पर तुरंत किया जाता है, दर्शनी हुंडी कही जाती है। इस हुंडी पर किसी राशि का टिकट नहीं लगाया जाता है क्योंकि यह मांग पर देय होती है। ये हुंडियाँ मांग विनिमय बिल की तरह होती हैं। किसकी तरह होती हैं? मांग विनिमय बिल की तरह होती हैं। फिर दूसरी है मुद्दती हुंडी। मुद्दती हुंडी जो हुंडी एक निश्चित अवधि के बाद भुगतान की जाती है। कब की जाती है? एक निश्चित अवधि के बाद भुगतान की जाती है, उसे मुद्दती हुंडी कहते हैं।
इन हुंडियों पर इनकी राशि के अनुसार टिकट लगाना आवश्यक होता है। दूसरी आवश्यक बात क्या होती है? टिकट लगाना आवश्यक होता है। ये हुंडियाँ समय विनिमय बिल की तरह होती हैं। किस विनिमय? समय विनिमय बिल की तरह होती हैं। तीसरी है अन्य हुंडियाँ, जिसमें सबसे पहला नाम है सहयोग हुंडी। सहयोग हुंडी क्या होती है? जिस हुंडी का भुगतान किसी प्रतिष्ठा वाले व्यक्ति के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? किसी प्रतिष्ठा वाले व्यक्ति के द्वारा किया जाता है, उस हुंडी को क्या कहते हैं? सहयोग हुंडी कहते हैं। धनीजोग हुंडी, जिस व्यक्ति का नाम हुंडी में लिखा रहता है, जिस व्यक्ति का नाम हुंडी में लिखा रहता है, जब उसी व्यक्ति को उस हुंडी की राशि का भुगतान किया जाता है। जिस व्यक्ति का नाम उस हुंडी में लिखा रहता है, जब उस व्यक्ति को ही उसका भुगतान मिलता है तो क्या होती है वो? धनीजोग हुंडी होती है। देखनहार हुंडी या हुंडी वाहक होती है। कैसी होती है? वाहक, मतलब हम किसी को दे सकते हैं। इस हुंडी का भुगतान किसी भी व्यक्ति को किया जा सकता है। किसको किया जा सकता है? किसी भी व्यक्ति को भुगतान किया जा सकता है। और कौन? जो कि उसे भुगतान के लिए पेश करे। जो भी भुगतान के लिए जिसको वो हुंडी मिल जाएगी और जो भी भुगतान के लिए पेश कर देगा, उसी को उस हुंडी का भुगतान मिल जाएगा। अगली हुंडी है जोखिम हुंडी। जोखिम हुंडी क्या होती है? जब हुंडी का भुगतान केवल उसी दशा में किया जाता है जब वह माल रक्षित पहुँच जाए, जब वह माल रक्षित पहुँच जाए जिसके संबंध में यह हुंडी दी गई है। जब तक सुरक्षित माल पहुँच नहीं जाता है तब तक पूरा दायित्व जो है वो जोखिम हुंडी पर रहता है। तो इस प्रकार की जो हुंडी होती है, जब जबकि वह माल रक्षित पहुँच जाए जिसके संबंध में यह हुंडी दी गई है, तो इस प्रकार की हुंडी को क्या कहते हैं? जोखिम हुंडी कहा जाता है। इस प्रकार की हुंडियाँ जो अब प्रचलन में नहीं हैं। फिर अगली हुंडी है फरमान जोग हुंडी। फरमान जोग हुंडी, जब एक हुंडी का भुगतान किसी ऐसे व्यक्ति को किया जाता है जिसे भुगतान पाने वाला आदेशित करता है। जैसे भुगतान हमको मिलना था और हमने जो है वो किसी और को दे दी, तो ऐसी दशा में जो हुंडी होती है वो कैसी हुंडी होती है? फरमान जोग हुंडी कहा जाता है इस प्रकार की हुंडी को। अब देखते हैं कि हुंडी का नमूना। हुंडी का नमूना तो सबसे पहले यहाँ पर अपने इष्ट देव का नाम मेंशन किया जाता है, इसके बाद हुंडी संख्या, फिर ये कुछ इसकी भाषा होती है जिसमें लिखा जाता है सिद्ध श्री शुभ स्थान आगरा के भाई कन्हैया लाल को जोग लिखी कानपुर से अशोक कुमार सिंह की। तो देख रहे हैं कि एक आपके ऊपर करी रुपया इतना अंके अंकों में और शब्दों में भी और चार हज़ार के दूने देना है जी। तो जैसा कि बताया कि इसमें दूना और आधा भी लिखा जा सकता है, तो उसी भाषा में इसको यहाँ पर लिखा गया। और यहाँ पर जो है हस्ताक्षर होते हैं किसके? हुंडी लिखने वाले के। तो ये था आज का हुंडी का टॉपिक। आगे नए टॉपिक के साथ आते हैं। धन्यवाद।